Hey guys, I hope you all are doing good. ये वाला eye makeup आज हम क्रिएट करने वाले हैं जो कि इजीली आपकी हर इंडियन आउटफिट के साथ चली जाएंगी और बहुत ही खूबसूरत लगेंगी नाइट टाइम में। अगर आप नाइट पार्टी में जा रहे हो तो इस टाइप की आप eye makeup कर सकते हो, बहुत प्यारी लगती है। जिसके लिए मैंने सबसे पहले अपनी आईज़ में कंसीलर अप्लाई किया है और आप देख पा रहे हैं क्योंकि मैंने एक सेट लाइटर से अप्लाई किया है कंसीलर की, इसलिए क्योंकि अगर आप लाइटर सेट अप्लाई करते हो ना तो आपकी जो eyeshadow है वो बहुत अच्छी तरीके से पॉप आउट होती है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे क्रीज में लिया है ऑरेंजी ब्राउन वाली जो शेड होती है ना उस टाइप की ये शेड है, तो वो मैंने लिया है। मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ मॉर्फी की जैकलिन हिल पैलेट, उसमें से मैंने ये सेट पिक किया है। बट निका क्या है कि पैलेट में makeup रेवोल्यूशन और भी बहुत सारी पैलेट में आपको इस ये कलर अवेलेबल मिल जाएंगी। तो ये बिल्कुल भी कंपलसरी नहीं है कि मैं जो पैलेट यूज कर रही हूँ आपको भी वही करना है, आपके पास बस कलर अवेलेबल होना चाहिए, किसी भी पैलेट से हो सकती है। धीरे धीरे बिल्डअप करते जाना है, एक साथ सभी कलर को नहीं लेना है और अच्छे से ब्लेंड करना है। देखिए बिल्कुल लाइंस नज़र नहीं आनी चाहिए। Then उससे थोड़ी डीप ब्राउन शेड मैं यहाँ ले रही हूँ और इससे ना मैं क्रीज लाइन क्रिएट करने की कोशिश कर रही हूँ, एक डेप्थ मिल जाए आइज़ को, जिससे कि आपकी आइज़ थोड़ी और बड़ी लगती है। अच्छा, यहाँ पे ना मुझसे एक क्लिप मिस हो गई है तो वो मैं आप लोग के साथ अभी शेयर नहीं कर पा रही हूँ। यहाँ पे ये आप देख पा रहे हैं मैंने सिर्फ यहाँ पे डीप ब्राउन शेड को अपने आउटर भी में अप्लाई किया है। Then ये बड़ी वाली बिग फ्लफी ब्रश है, इससे मैं ब्लेंड कर ले रही हूँ सब कुछ आपस में। कोई हार्ड स्टेप नहीं है, ये बहुत ईजी है, मुझसे मिस हो गई है इस वजह से मैं ऐड नहीं कर पा रही हूँ। तो इस तरीके से आपको ब्लेंड कर लेनी है बड़ी ब्लेंडिंग ब्रश लेके। Then eyebrow fill कर रही हूँ, यहाँ eye makeup बिल्कुल कंप्लीट नहीं हुई है बट मैं आईब्रोज़ को अपने फिल कर ले रही हूँ। उसके बाद हम आगे की eye makeup करेंगे। आईब्रोज़ आप जब भी फिल करो ना ब्लैक कलर से कभी मत कीजिएगा, आपको हमेशा डीप ब्राउन कलर जो होती है ना, डार्क ब्राउन कलर, वो यूज करनी चाहिए। Then यहाँ पे मैं ले रही हूँ ये पैलेट, यहाँ से मैंने ये डिलांसी की पैलेट में से पिक किया है ग्लिटरी सेट, जो कि मल्टीपल कलर की रिफ्लेक्शन देती है आपको। तो ये आप देख पा रहे हैं किस तरह से इसमें ग्रीन भी नज़र आएंगी, येलो भी नज़र आएंगी, गोल्डन, ब्लू, हर अंडरटोन आपको दिख जाएंगे। ग्लिटर मैं सेंटर में अप्लाई कर रही हूँ और धीरे धीरे उसको आगे की तरफ पे लेकर जा रही हूँ ताकि ब्लेंडेड सी इफेक्ट दे, एक जगह में लगा हुआ ना लगे। और सबसे अच्छी बात है डिलांसी के जितनी भी ग्लिटर सेट दिए गए हैं ना इस पैलेट में, सभी ग्लिटर सेट में आपको ग्लू यूज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ बहुत अच्छे से स्टिक हो जाती है, फॉल आउट भी नहीं होती है।
तो मैं अब लोअर लैश लाइन में सेम कलर अप्लाई करूँगी जो मैंने ऊपर किया हुआ है, deep brown and brown shade लेके अच्छे से उसको ब्लेंडिंग करूँगी। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। और अगर आपके पास में ग्लिटर अलग से अवेलेबल है तो आप ग्लिटर ग्लू भी यूज कर लो, उससे आपकी ग्लिटर ज़्यादा टाइम तक स्टे करेंगी। देन मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ मैग्नेटिक लाइनर, जो कि आपको लाइनर की भी इफेक्ट दे रही है, आई लाइनर की, और ये मैग्नेटिक लाइनर है तो इससे मेरी जो स्टिक इजीली हो जाएंगे लैसेस। इस तरीके से मैं अप्लाई कर लूँगी और लेसेस स्टिक कर लूँगी। बिगिनर्स के लिए बहुत अच्छी है, सेपरेट रिव्यू मेरे चैनल पे अपलोडेड है। अगर आप आज फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं इस चैनल पे, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी हिट कर लीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो। अगर आपके लिए थोड़ी भी हेल्पफुल रही हो, अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। अगर अच्छा लगा हो तो आपके फ्रेंड्स के साथ आप शेयर भी कर सकते हैं, इंस्टा में मुझे फॉलो कर सकते हैं। लोअर लैश लाइन में मैं मस्करा अच्छे से कोट कर रही हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ये इसको आप अपना अगर स्किप कर दिया ना तो आपकी आई लुक कंप्लीट नहीं लगती है, क्योंकि फॉल्सीज हमने बहुत हैवी लगाया है तो लोअर लैश लाइन भी हमें अच्छे से कोटिंग करनी पड़ेगी। तो इस तरीके से मैं कोटिंग करते जा रही हूँ मस्करा से। अगर इधर उधर लग जाती है तो वो क्लीन कर सकते हो आप बाद में। देन मैं यहाँ पे हाईलाइट कर रही हूँ अपनी ब्राउ बोन्स को। मैंने हाईलाइटर यहाँ पे लिया है, आप चाहो तो आई शेडो से भी कर सकते हो हाईलाइट। makeup के रिलेटेड आपको कोई सी भी वीडियो चाहिए तो आप मेरे चैनल चेकआउट कर सकते हो। हर तरीके की eye makeup आपको डिटेल में मिल जाती है। साथ ही अगर आप बिगिनर्स हो, makeup करना नहीं आता है तो आप मेरे चैनल चेकआउट कर सकते हो। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।